नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो भारत है चाइना को पार करके 2023 में, यानी जस्ट अगले साल, भारत जो है पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में ये सारी बातें लिखी गई हैं। और भारत की जनसंख्या के अंदर इतना ज़्यादा चेंज आया है तो इसके पीछे रीज़न क्या है, और साथ ही साथ हम देखेंगे कि भारत में जो इतनी ज़्यादा जनसंख्या बढ़ी है, क्या उनके लिए जो कंडीशन है हमारे देश के अंदर, लाइफ लिविंग स्टैंडर्ड हो गए, या फिर मैं बात करूं जॉब की अपॉर्चुनिटी हो गई, वो कितनी अप टू मार्क है, और हमारे देश के अंदर क्या-क्या ज़रूरतें हैं, अगर जो पॉपुलेशन बढ़ भी रही है तो इनको सही से हैंडल करने के लिए भारत सरकार को क्या-क्या करने चाहिए, कौन-कौन सी पॉलिसी लानी चाहिए, इन तमाम बातों को हम वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी एक रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के अंदर बोला गया भारत की जो जनसंख्या है 2023 के अंदर दुनिया की सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। साथ ही साथ उसमें यह भी कहा गया हमारे देश में जो टोटल फर्टिलिटी रेट है, टोटल फर्टिलिटी रेट क्या होता है, देखिए एक महिला के द्वारा अपने जीवन काल के अंदर बच्चे को जन्म देना वो फर्टिलिटी रेट कहलाता है। मतलब कि कितनी जो महिला ने कितने बच्चों को जन्म दिया। अगर किसी देश के महिलाओं के द्वारा अपने जीवन काल के द्वारा, जीवन काल में हर महिला के द्वारा 2.1 बच्चे को जन्म दिया जाता है, तो हम ये कहेंगे कि उस देश की जो जनसंख्या है वो स्थिर रहेगी। अगर किसी देश की जनसंख्या को स्थिर रखना है तो उसकी देश की महिलाओं के द्वारा 2.1 बच्चे को जन्म देना अनिवार्य है। अब आप कहेंगे कि सर ये ए पॉइंट एक का क्या मतलब बनता है, दो बच्चे तो हम समझते हैं, लेकिन पॉइंट एक का क्या मतलब बनता है। देखिए पॉइंट एक का मतलब होता है किसी महिला ने दो दिए या किसी महिला ने एक हो गया बच्चा उसके, या किसी के तीन, तो ये पॉइंट वन वो मार्जिन को दर्शाने के लिए होता है, उसको बैलेंस करने के लिए होता है। ये एक एवरेज है यहाँ पर। अब यहाँ पर बात करते हैं हमारे देश के अंदर जो पॉपुलेशन में इंक्रीज हुआ है वो क्यों हुआ है। देखिए हमारे देश में जो वेरियस मोर्टेलिटी रेट है, मोर्टेलिटी रेट इंडिकेटर जैसे कि मैटरनल मोर्टेलिटी रेट हो गया, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हो गया, यानी शिशु शिशु मृत्यु दर होगी, मातृ मृत्यु दर होगी, इनमें बहुत ज़्यादा सुधार आया है। इनमें सुधार आने के कारण हमारे देश के अंदर यह जो डेमोग्राफिक चेंज है, जो जनसंख्या के अंदर इतना चेंज हमें देखने को मिला है, इन्हीं रीजंस के कारण मिला है। साथ ही साथ हमारे देश में जो एक लिविंग स्टैंडर्ड है, providing skill and training and generating employment है, इन सब में हमारे कहीं ना कहीं देश के अंदर कुछ ना कुछ अड़चने आई हैं कि हम उस लेवल की एम्प्लॉयमेंट या उस लेवल का लाइफ लिविंग स्टैंडर्ड नहीं दे पाए हैं, स्किल नहीं प्रोवाइड कर पाए हैं लोगों को ताकि वो एम्प्लॉयमेंट ले सकें। तो इनमें डेफिनेटली हमें बहुत ज़्यादा बाधाएं और प्रॉब्लम भी आई हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे।
और भारत के पास एक अपर हैंड एक ऐसी पॉपुलेशन है जो जो पूरी दुनिया के पास भी और हमारे पास भी एक ऐसी पॉपुलेशन है जो भारत को बहुत आगे तक ले जा सकती है। लेकिन अभी जरूरत क्या है? अभी जरूरत है कि उस पॉपुलेशन का हम सही ढंग से यूज कर सकें, इसलिए ऐसी पॉलिसीज बनाई जाए। भाई हमारे पास वर्कफोर्स है, लेकिन अगर हमारे पास पॉलिसी सही ढंग से नहीं होगी तो उस वर्कफोर्स का हम यूज कैसे कर पाएंगे। अब बात करते हैं what demographic change has India gone through in time. भाई हमारे देश में जितनी जनसंख्या में चेंज आया है, इस दौरान की जर्नी कैसी रही है। Population growth, the UN world population prospect, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाएगा डब्ल्यूपीपी, 2022 के दौरान इन्होंने एक फोरकास्ट यानी कि हम कहेंगे कि भविष्यवाणी की है। भविष्यवाणी ये की है कि भारत जो है becoming most populous country, country बन जाएगा कब? सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाली 2023 में, चाइना को सरपास कर देंगे। कितनी हो जाएगी जनसंख्या? 140 करोड़ जनसंख्या हो जाएगी। और भारत की आज की डेट में अगर मैं बात करूं, पूरे वर्ल्ड में अगर 100% जो लोग हैं उस 100% में से 17.5% जो लोग हैं वो भारत में रह रहे हैं। This is 4 times the population India had at the time of independence in 1947। मतलब उन 1947 में भारत की जनसंख्या 34 करोड़ थी और अब कितनी हो गई है? उसकी 4 गुना पॉपुलेशन हमारे पास है। और हमारे देश में कहा जा रहा है कि 2023 तक, अभी देखिए 2023 तक तो 140 हो जाएगी, 2030 तक 150 करोड़ हो जाएगी और 2050 तक एक सौ छियासठ, one hundred sixty six करोड़ हो जाएगी। लेकिन इसी रिपोर्ट में ये बोला गया है कि भारत की जो टोटल fertility rate है उसमें एक तरीके से डिक्लाइन आया है। कैसे डिक्लाइन आया है? देखिए, जो टोटल fertility rate जैसे मैंने बताया वो स्लिप हो गई है, 2.1 होनी चाहिए थी लेकिन वो 2 हो गई है। और भारत में जब हम आज़ाद हुए थे, उस आज़ादी के बाद 1950 में भारत की जो टोटल fertility rate थी वो 6 थी, यानी 2.1 होनी चाहिए थी। देखिए अगर किसी देश की, मैंने कहा ना किसी के अगर देश की जनसंख्या को स्थिर रखना है, ना बढ़ने देना ना घटने देना है, तो हर महिला को 2.1 जो बच्चे वो पैदा करने पड़ेंगे। अब यहाँ पर भारत की जनसंख्या मतलब कि भारत की जो fertility rate थी 1950 में आज़ादी के बाद 6 थी, देखिए कितनी ज़्यादा थी, और अभी 2021 में ये 0.1 घटकर 2 हो गई है। और अभी देखिए, अभी आप सोचेंगे कि 2050 तक सर 166 करोड़ हो जाएगी, हम तो फिर और आगे जाएंगे तो और हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। अब ये पीक लेवल आ जाएगा, इस पीक लेवल के बाद जनसंख्या घटनी स्टार्ट होगी भारत के अंदर। वो घटनी स्टार्ट क्यों होगी? इसी fertility rate के कारण घटनी स्टार्ट होगी। क्यों होगी? देखिए अब जैसे जैसे जनसंख्या, जैसे जैसे टाइम आएगा, या फिर कहेंगे हम जैसे जैसे 2050 51 जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता चलेगा, लोगों के अंदर ऑब्वियसली लिटरेसी रेट और भी जीवन प्रत्याशा रेट और भी बहुत सारी चीजें इंक्लूड होती चलेंगी, जिससे क्या है भारत के जो लोग हैं वो अब ज्यादा बच्चों के लिए नहीं सोचेंगे, वो नहीं सोचेंगे, इनको लगेगा कि हम दो हैं एक बच्चा बहुत है, हम दो हैं हमारे दो बच्चे बहुत हैं। तो उस चीज को सोचते हुए कहा जा रहा है कि जो टोटल fertility rate है वो कम होने वाली है, भारत की नहीं अपितु पूरी दुनिया के अंदर ये टोटल fertility rate जो है वो कम होगी। अभी बढ़ रही है लेकिन अब आने वाले टाइम में ऑब्वियसली कम होगी, और वैसे भारत के अंदर देखा जाए तो कम हो भी चुकी है।
अब क्या कारण है ये जो टोटल fertility rate जो है मतलब कि कहीं इतनी हाई रहती है? देखिए इसका रीज़न ये है कि एक तो हमारे देश के अंदर हाई इलिटरेसी रेट है, मतलब कि जो अशिक्षित लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, चाइल्ड मैरिज हो रही है, और जो अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट है वो ज़्यादा है हमारे पास, मतलब कि जो पाँच साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनकी ज़्यादा मृत्यु हो रही है। और जो वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन है वुमेन का, मतलब कि काम करने में कितनी महिलाएं हैं भारत देश में, मान लें कि सौ महिलाएं हैं भारत देश में, इस सौ महिलाओं में कितनी महिलाएं काम करती हैं वो बहुत ज़्यादा लो है। और दूसरा गर्भ निरोधक गोलियां जो हैं उनका कम यूज होता है। इन सब के अलावा लैक इकोनॉमिक एंड डिसीजिव से, मतलब कि वुमेन का कम पार्टिसिपेशन होता है, कोई भी अगर निर्णायक मत लेना हो उसके अंदर, तो ये तमाम बातें हैं जो है ऑब्वियसली फर्क डालती हैं हमारे देश के अंदर इन सब चीज़ों के ऊपर, टोटल fertility rate इनके ऊपर फर्क डालता है। अब इंप्रूवमेंट इन मोर्टेलिटी इंडिकेटर, अब देखिए लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, कहा जा रहा है कि जो हमारे देश में जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है एट बर्थ के ऊपर वो 32 ईयर थी 1947 में, आज वो बढ़कर 70 ईयर्स हो गई है। अब ये क्यों हुई है? ऑब्वियसली भारत के अंदर मेडिकल सुविधाएं हैं वो इंक्रीज हुई हैं। अब देखिए यहाँ पर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट की अगर मैं बात करूं, डिक्लाइन हो गई, यानी शिशु मृत्यु दर, यानी जब बच्चा पैदा होता है उसके बच्चा वो स्वस्थ पैदा हुआ है या फिर वो मर गया है, तो यहाँ पर जो एक रेट निकल कर आता है, तो यहाँ पर बोला गया है कि 133 था 1951 के अंदर, यानी 133 बच्चे मर जाते थे 1951 के अंदर, लेकिन आज की डेट में 2020 में, दो साल पहले किया, 27 ही बच्चे, यानी टोटल मतलब कि 27 इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है भारत की 2020 में। अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट की अगर मैं बात करूं 250 से घटकर 41 आ गई, देखिए कितना ज्यादा इंक्रीज हो गया, मतलब बेटर हो गया है। इसके अलावा जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो या रेशियो जो है वो ड्रॉप हो गया, 2000 हुआ करता था 1940 में, 1940 में, आज की डेट में वो 103 आ गया है 2019 में। देखिए इसमें कितनी ज्यादा इंप्रूवमेंट किया। तो ये सारी चीजें हमें ये दिखाती हैं कि ऑब्वियसली भारत के अंदर अगर जनसंख्या का बूम आया है तो यहाँ पर बहुत सारी चीजों को इंप्रूव किया गया है, जिसके कारण इतनी ज्यादा जनसंख्या बढ़ गई है। इसके अलावा इसका क्या महत्व है, मतलब जनसंख्या इंक्रीज हुई है तो इसका क्या महत्व निकालें हम इससे, क्या इसका सिग्निफिकेंस है। एक लार्जर जो पॉपुलेशन है हमारे पास, इसका मतलब है हमारे पास बहुत बड़ी संख्या के अंदर ह्यूमन कैपिटल है, यानी काम करने वाले लोग हमारे पास बहुत ज्यादा हैं। हायर इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, इंप्रूव स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है हमारे पास। बेटर इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होती है? बेटर, बेटर इकोनॉमिक ग्रोथ इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पर एक्टिविटीज हो रही हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज हो रही हैं, क्योंकि हमारे पास हाई वर्किंग एज पॉपुलेशन है, हाई और डिपेंडेंसी पॉपुलेशन वो है आज की डेट में लोअर हो गई। डिपेंडेंसी पॉपुलेशन क्या होती है? देखिए अगर कोई बुजुर्ग इंसान किसी पर डिपेंड है, कोई बच्चा किसी पर डिपेंड है, वो कम होता जा रहा है। आजकल बच्चे भी काम कर रहे हैं, हम देखते हैं कि छोटे-छोटे बच्चों को भी यहाँ पर, छोटे-छोटे नहीं मतलब कि 14 साल से ऊपर या 18 साल, इन सब, या फिर जो एक, अ, ओल्ड एज हो जाती है तो वो भी जो व्यक्ति है वो भी काम कर रहा होता है, वो डिपेंड नहीं रहता यहाँ पर, जिसके कारण क्या है हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज इंक्रीज हो रही हैं। अब एज पर डब्ल्यू पी पी, अच्छा ये रह गया हमारे पास, इन द लास्ट सेवन डिकेड यानी पिछले सत्तर सालों की अगर मैं बात करूं, भारत के अंदर जो काम करने वालों की जो संख्या थी पचास परसेंट से बढ़कर पैंसठ परसेंट हो गई आज के डेट में। अब ये सब चीजें बताती हैं कि हमारे देश में जो रिमार्केबल डिक्लाइन आया है डिपेंडेंसी रेशियो के अंदर, भाई जो चिल्ड्रन हो गए, जो एल्डरली पर्सन हो गए, वो अब कम डिपेंड हो रहे हैं जो कमा रहे हैं उनके ऊपर, अब ये खुद वर्क कर रहे हैं। बहुत सारी एक्टिविटीज आप देखिए, जैसे इंटरनेट का जैसे बूम आया हुआ है आज की डेट में आप देखते हैं तो कितना ज्यादा हमारे देश में जो बच्चे हैं वो काम कर रहे हैं, ऑनलाइन सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं, ऑनलाइन सेक्टर इतना ज्यादा बूम हो गया है। तो काम करने की अपॉर्चुनिटीज हमारे देश में ऑब्वियसली बढ़ी हैं। लाइफ लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड हम कहेंगे तो कहीं ना कहीं उसके अंदर इंप्रूवमेंट हुआ है, मेडिकल सुविधाएं हैं उसके अंदर हमने इंप्रूव किया है, तभी ये सब चीजें हमारे सामने पॉसिबल हो पाई हैं। एज पर दी डब्ल्यू पी पी दो हज़ार बाईस में इन्होंने बोला है India will have one of the largest workforce globally, मतलब कि बोला गया है कि मतलब ये है उस एक्चुअल में है भी, मतलब हमारे देश के अंदर काम करने वालों की जो जनसंख्या है, जितने हमारे देश में देखिए पॉपुलेशन के मामले में भले ही अभी फिलहाल चीन सबसे आगे चल रहा हो, लेकिन एक होता है कि उस पॉपुलेशन में एक बुजुर्ग वो काम नहीं कर पा रहे हैं और एक ऐसे जो, जो लोग हैं हमारे पास जो काम ज्यादा कर पा रहे हैं, उनकी अभी वो इतने एक्टिव है वो काम कर सकते हैं, इकोनॉमी को ग्रोथ आगे ले जा सकते हैं, तो हमारे पास सबसे ज्यादा है, यानी वर्ल्ड में सबसे ज्यादा अगर मैं वर्क फोर्स की बात करूं तो वो भारत के पास सबसे ज्यादा है। और कहा गया है कि आने वाले पच्चीस सालों में one of five working age group, मतलब कि पांच लोग जो काम करने वाले होंगे उनमें से एक जो भारतीय निकलेगा हमारे देश में से, मतलब पूरी दुनिया की अगर बात करें, पूरी दुनिया में अगर पांच लोग काम कर रहे हैं उनमें से वन जो होगा वर्किंग ग्रुप जो होगा वो भारत का होगा। तो ऑब्वियसली हम बहुत ज्यादा इंक्रीज करेंगे आने वाले टाइम में। अब हमारे देश में बावजूद इसकी जनसंख्या बढ़ रही है और हम इसका सही ढंग से यूज क्यों नहीं कर पा रहे हैं, तो इसके ऊपर बात करते हैं। कंसर्न रिगार्डिंग लेबर फोर्स, देखिए India की जो लेबर फोर्स है ऑब्वियसली उसमें सबसे बड़ा जो हम ग्रोथ मिस कर रहे हैं वो वुमेन के कारण कर रहे हैं, क्योंकि इनका पार्टिसिपेशन भारत के अंदर बहुत ज़्यादा कम है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में। अब देखिए उसके पीछे काफ़ी सारे रीजंस हैं, काफ़ी सारे लोग अपनी महिलाओं को आगे काम करने के लिए नहीं भेजते हैं, उनके पास इतनी शिक्षा आगे नहीं होती है, अवेयरनेस इतनी ज़्यादा नहीं होती है, पहुंच इतनी ज़्यादा नहीं होती, अपने राइट्स का इतना ज़्यादा नहीं पता होता है। तो ऑब्वियसली महिलाएं जो है हमारे देश के अंदर वन फोर्थ वुमेन जो वो एम्प्लॉयड है। वन फोर्थ का मतलब ये हुआ अगर सौ महिलाएं हैं हमारे देश में, इसकी वन फोर्थ जो है वो महिलाएं जो है वो कार्यरत है, यानी पच्चीस परसेंट जो है हमारे देश में महिलाएं काम कर रही हैं, बाकी सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव हम नहीं कहेंगे हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट हम नहीं चाहते हैं, लेकिन जितने पुरुष काम कर रहे हैं एटलीस्ट उतनी महिलाएं भी तो आए हमारे देश में काम करने के लिए। अब देखिए उससे कितना ज्यादा बूम आएगा। द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो होनी चाहिए थी वो अप टू मार्क नहीं है हमारे देश में। जिस जिस स्किल की हमें जरूरत है, भाई मॉडर्नाइजेशन हो गया है जॉब का, मार्केट में जिस तरीके की जॉब की जॉब की रिक्वायरमेंट है, मतलब कि जो जॉब है उसको जिस तरीके के स्किल की रिक्वायरमेंट है वो नहीं है हमारे पास वर्कफोर्स, उस वर्कफोर्स की कमी है भारत में।
India, अभी थोड़े टाइम पहले मैंने जैसे स्ट्रीट वेंडर के ऊपर एक आपके लिए सेशन किया था, आप उसके अंदर जाके देखिए स्ट्रीट वेंडर की कैसे संख्या बढ़ रही है। या फिर मैंने आपके सामने थोड़े टाइम पहले ही एग्रीकल्चर के अंदर कैसे संख्या कम हो रही है उससे रिलेटेड मैंने आपके बारे में बात किया था। अब एग्रीकल्चर को छोड़कर लोग दूसरे सेक्टर में जा रहे हैं, अब दूसरे सेक्टर में जा भी रहे हैं तो ये आंकड़ा नहीं है हमारे पास, वो दूसरे सेक्टर कौन से है, क्योंकि ज्यादातर लोगों के पास स्किल नहीं है। स्किल ना होने के कारण वो या तो स्ट्रीट वेंडर में जा रहे हैं, यानी कि वो ठेला चलाने वाले हो गए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो काम कम है, लेकिन वो एक अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर जा रहे हैं, जिससे उनकी इनकम जो है वो जहां से वो निकल कर आए थे उससे कम ही है। तो ऑब्वियसली जो हमारे देश के अंदर ये आप देख रहे हो ना कि जो मार्केट में जिस जॉब की चाहिए, मतलब जो जॉब है हमारे देश, हमारे पास मार्केट में, उस तरीके की स्किल नहीं है, तो इसके ऊपर वर्क करना बहुत ज्यादा जरूरत है। भले ही भारत जो है वो दुनिया का सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्री हो गया हो, लेकिन एम्प्लॉयमेंट रेट की अगर मैं बात करूं वो भी अब से सबसे ज्यादा लो ही है भारत के अंदर। दूसरी अगर मैं बात करूं सेक्स रेशो आज की डेट में भी हमें ज्यादा निराशाजनक करते हैं। सेक्स रेशो कैसे निराशाजनक है, देखिए 1951 की अगर मैं बात करता हूं, भारत में जो सेक्स रेशो प्रति हजार पुरुष के ऊपर 946 महिलाएं थी, 1951 की बात है। 2011 में जो सेक्स रेशो मैं बात करता हूं घटकर 946 से 943, 943 हो गई महिलाएं 1000 पुरुष के ऊपर। और 2022 में ये उम्मीद की जा रही है कि ये जो रेशियो है वो 950 हो जाएगा 1000 पुरुष के ऊपर। तो ऑब्वियसली इससे काफी ज्यादा फर्क पड़ भी रहा है। और कहा जाता है कि जैसे कि one of the three girls missing globally due to sex selection, भैया जिसको सेक्स सिलेक्शन करना होता है कि मुझे लड़का चाहिए मुझे लड़की चाहिए, फिर लड़का ज्यादा प्रेफर किया जाता है, उस सेक्स सिलेक्शन के कारण पूरे ग्लोबल के अंदर जो लड़कियां मिस हो रही हैं, लड़कियां जो एक तरीके से गायब हो रही हैं, लापता हो रही हैं, ऐसे समझ लीजिए, उन तीन लड़कियों में से एक जो है वो भारतीय लड़की है। इतना ज्यादा हमारे पास एक तरीके से हम कहेंगे कि निराशाजनक सेक्स रेशो है। इसके अलावा हंगर, भूख, हम अगर हमारे देश की बात करें तो आज हमारा देश खाद्य पदार्थ जो अनाज का जो हमारे देश के अंदर जो हमने जिस तरीके का सिस्टम क्रिएट कर रखा है, उन्नीस सौ बासठ की बात है जब हमारा देश चीन के साथ युद्ध लड़ रहा था, उसके बाद जैसे हमने ग्रीन रिवॉल्यूशन लेकर आए थे, उस ग्रीन रिवॉल्यूशन के बाद जैसे हमने ग्रोथ की थी, हम अनाज बाहर से मंगवाते थे, आज हमने इतना ज्यादा इंप्रूवमेंट कर लिया कि आज हम अनाज बाहर भेज पा रहे हैं, एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं। जिस देश ने इतना ग्रोथ किया और हमारे पास इतनी फूड सिक्योरिटी है कि आने वाले टाइम में अगर भारत सरकार चाहे तो लगभग 3 से 5 साल तक बच-, हर इंसान को घर पे बैठकर उसको खाना खिला सकती है, इतना अनाज है। लेकिन बावजूद उसके आज भी हम हंगर में इतने ज्यादा पिछड़े हुए हैं। कैसे? देखिए 116 देशों में से भारत की रैंकिंग 101 आई है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, जो भारत के लिए काफी ज्यादा एक नि-, चिंताजनक, निराशाजनक बात है। क्योंकि हमारे देश में जैसे हम वेलफेयर स्कीम चला रहे हैं, देखिए फूड सिक्योरिटी जैसे हमारे देश के अंदर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है हमारे पास, मिड डे मील स्कीम है हमारे पास, बावजूद उसके हम 101वीं रैंक पे 116 देशों में। इसके अलावा हेल्थ डिसीज बर्डन, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम जब आजाद हुए थे उस वक्त जो हम जिस तरीके की बीमारी से हम लड़ रहे थे वो थी हमारे पास कम्युनिकेबल डिजीज।
मतलब आज़ादी होने के बाद। और आज देखिए वो पैटर्न जो है वो कम्युनिकेबल डिसीज का बदल चुका है, नॉन कम्युनिकेबल डिसीज आ गया। नॉन कम्युनिकेबल डिसीज क्या होती है? देखिए डायबिटीज होगी, कैंसर हो गया, हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन हो गई। इनके कारण जो हमारे देश में जो डेथ हो रही है, इनके कारण जो डेथ हो रही है, मान लीजिए 100 लोगों की जो डेथ हुई है भारत के अंदर, उसमें से 62% जो है वो डेथ सिर्फ इस नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के कारण हो रही है। India जो है वो ग्लोबली बर्डन है हमारे देश में, मतलब कि एक समझिए 8 करोड़ लोगों का घर है जहां पर डायबिटीज है भारत में। More than quarter of globally death, मतलब एक चौथाई पूरे विश्व के अंदर जितनी डेथ हो रही है एयर पोल्यूशन के कारण, एक चौथाई डेथ जो भारत के अंदर हो रही है। इतनी ज्यादा हाल बुरा हाल है। इसके अलावा भारत में जो हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमें जितनी ज्यादा एफिशिएंट होना चाहिए था, जितनी हमें इसमें ज्यादा प्रबल होना चाहिए था, हम बहुत ज्यादा पीछे चल रहे हैं। और भारत सरकार के द्वारा या फिर गवर्नमेंट के द्वारा जितनी इसमें इन्वेस्टमेंट की जानी चाहिए थी जीडीपी की 1 टू 1.5 परसेंट इसके अंदर हम कहेंगे कि इतना ही इसके ऊपर खर्च किया जाता है, तो बहुत ज़्यादा कम है। दूसरे देश को अगर हम देखते हैं, दूसरे देशों की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर क्या कर सकते हैं आने वाले टाइम में, या क्या क्या करना चाहिए। फोकस करना चाहिए एल्डरली पॉपुलेशन के ऊपर। देखिए एल्डरली पॉपुलेशन के एक तो इनके लिए स्कीम बनानी चाहिए, financial, health care, support system हमें आज की डेट में बहुत ज़्यादा जरूरत है, जो हमारे देश में जो बुजुर्ग हैं उनको ध्यान में रखते हुए। साथ ही साथ उनके जो एक्सपीरियंस है उनको भी हम बहुत ज़्यादा अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। ऐसी स्कीम हमें लेके आनी चाहिए, ऐसी इन्वेस्टमेंट हमें लेके आनी चाहिए जो कैपिटल, जो ह्यूमन कैपिटल के अंदर इन्वेस्टमेंट करे, जो ओल्डर एडल्ट हैं उनकी वो अपनी सही ढंग से वो जी सकें, हेल्थी पॉपुलेशन लेकर आए हम। हमें ऐसी ऐसी स्कीम लेकर आनी चाहिए जो ओल्डर पॉपुलेशन हो गई जो काम नहीं कर पा रही हैं तो उनके लिए सोशल सिक्योरिटी, पेंशन सिस्टम ये सही प्रॉपर ढंग से हो। अब effort for better living standard, there need to be preparedness with suitable infrastructure. अभी देखिए हमारे देश में जो इंफ्रास्ट्रक्चर किसकी बात हो रही है, क्वालिटी एजुकेशन की। डेफिनेटली हमारे पास काम करने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है, लेकिन मार्केट में जिस तरीके की रिक्वायरमेंट है उस तरीके की स्किल नहीं दे पा रहे हैं, और स्किल देनी है तो क्वालिटी एजुकेशन पे वर्क करना पड़ेगा ताकि उनकी स्किल पर इंप्रूव हो सके। तो वहां पर चीजें अगर सही ढंग से होंगी तो आने वाले टाइम में जो व्यक्ति है वो जिस तरीके की जॉब उनके मतलब कि जिस तरीके की रिक्वायरमेंट है एम्प्लॉय की वो उसमें फिट बैठेगा। तो यहाँ पर वो सब चीजें करने की या फिर इन्वेस्टमेंट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अब the focus not be on population control. देखिए आज की डेट में पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर फोकस इतना नहीं करना चाहिए, वो इतनी ज्यादा प्रॉब्लम है नहीं। प्रॉब्लम जो है वो क्वालिटी ऑफ लाइफ पे है, इन पे फोकस करना चाहिए। स्किल, जो लोग 25 से लेके 64 की एज की ब्रैकेट में आते हैं उन्हें एक स्किल की जरूरत है जिससे वो अपने लिए बेटर इनकम और बेटर प्रोडक्टिव देश के लिए वो साबित हो सके।
हम बात नहीं करेंगे कि रूरल और अर्बन में ऐसा होना चाहिए, ये हर जगह ऐसा होना चाहिए कि पब्लिक स्कूल सिस्टम ऐसा हो, वो इंश्योर करें कि हर बच्चा अपनी हाई स्कूल एजुकेशन या फिर मतलब कि एजुकेशन जो है वो कंप्लीट करके निकले और उसको एक appropriate skill, training, vocational education दी जानी चाहिए जो मार्केट में डिमांड चल रही है उस तरीके की उसको स्किल। ऐसा नहीं है कि कुछ भी बना के उसको भेज दिया, कुछ भी उसको स्किल दे दी जबकि जरूरत है नहीं मार्केट के अंदर। दूसरा, हमें जेंडर गैप को जो वर्कफोर्स के अंदर है उसको कम करना होगा, वुमेन को और ज्यादा आगे लेके आना होगा, उनके लिए कुछ स्कीम बनानी होंगी। थ्री ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है हमारे देश में और वहां पर हम एक चौथाई हिस्सा ही जो है वो वुमेन का वर्कफोर्स है यहाँ पर। तो ऑब्वियसली इन सब चीज को इंक्रीज करने के लिए कुछ स्कीम हमें ऐसी लेके आनी पड़ेंगी। इसके अलावा increase child care benefit, boosting tax incentive for part time work, मतलब अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको टैक्स के अंदर कुछ छूट दी जाएगी, टैक्स इंटेंसिव दिए जाएंगे, तो ऐसा प्रोत्साहन करना चाहिए भारत सरकार के द्वारा। तो ये सब चीजें थी। उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए, पॉपुलेशन को एज ए ऐसे मानना कि जनसंख्या ज्यादा बढ़ रही है तो खतरा है, खतरा मानने के बजाय उसको ऐसे लीजिए कि एक मार्केट बूम हो रहा है भारत के अंदर। आप सोच कर देखिए, जितना ज्यादा मार्केट होगा, जितने ज्यादा लोग होंगे, ऑब्वियसली पूरी दुनिया का फोकस है भारत के ऊपर। इतनी बड़ी मार्केट है, अब इतनी जन, इतनी जनसंख्या के, इतनी जनसंख्या हमारे पास है, दुनिया के जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है, ब्रांड है, वो भारत में आके रह रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि इतनी बड़ी मार्केट उनको दिखती है। तो वो मार्केट हमें कैप्चर करनी चाहिए, हमें उस ढंग से सोचना चाहिए, स्किल हमें प्रोवाइड करवानी चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक जो है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। समझ में आया तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को अपने दोस्तों और अपने परिवारजनों के साथ। Thank you for watching this video.